Radhe Radhe friends, welcome to my channel live life with Punita. आज गणेश चौथ का दिन है फ्रेंड्स और मैं आज तिल के लड्डू बना रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने उसका पहले पाक की तैयारी की है। मैंने इसमें एक किलो के लगभग गुड़ डाला है और इसमें मैंने एक गिलास छोटे गिलास से पानी डाला है और इसे मैं लगातार चला रही हूँ कि ये पाक तैयार हो जाए, जो उसका सीढ़ा होता है उसका सीढ़ा तैयार हो जाए तिल के लिए, तिल के लड्डुओं के लिए। दूसरी तरफ दोस्तों मैंने कढ़ाई गरम की है, उसमें मैं जितना कढ़ाई के अनुसार जितना उसमें क्वांटिटी ऐड होगा मैं उसमें डाल के उसे धीमी आंच पे भूनूंगी। इसको तब तक भूनना है दोस्तों लगातार चलाते हुए कि नीचे से जल ना जाए। तिल जो होता है वो हल्का होता है दोस्तों, इसलिए इसे लगातार भूनना रहता है कि लगातार ये भुनाता है जब तक ये सुनहरे कलर का ना हो जाए। इसमें तो सौंधी सौंधी खुशबू आएगी और ये चटकेंगे भी और थोड़े तिल बाहर भी आते हैं, चटक चटक कर बाहर की तरफ गिरते हैं दोस्तों, तो थोड़ा सावधानी से इन्हें भुनिएगा और ये लगातार चलाते हुए धीमे आंच पे इसे अच्छी तरह से आप भुनिएगा। ये देखिए दोस्तों मेरी तिल भुन गई है। ये देखिए इसमें से धुआं निकल रहा है दोस्तों और ये चटक भी रही है। मेरी तिल जो है वो भुन चुकी है अब और ये मेरा पाक बन चुका था। मैं पाक और तिल के अंदर पाक को ऐड करूँगी और इसे मैं अच्छी तरीके से मिलाऊंगी और जल्दी जल्दी दोस्तों इसे मिलाना होता है, क्योंकि अगर इसमें थोड़ी सी भी देर होती है तो ये कड़ा हो जाता है और इसके लड्डू नहीं बनते हैं। इसलिए इस ये गरम गरम ही मैं देखिए कितनी तेज़ी से इसे मतलब मिक्स कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से जो ये इसका सीरा है वो अच्छे से कोट हो जाए तिल के ऊपर, ताकि चारों तरफ से तिल के लड्डू आसानी से बन सकें। और थोड़ा ये जब ये गर्म ही रहता है तभी इसको लड्डू हम लोग इसका तैयार करते हैं। दोस्तों इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसे गरम-गरम ही इसके लड्डू बनाएंगे। देसी घी हाथ में लगा के दोस्तों लड्डुओं को आप बनाइए ताकि लड्डू अच्छे अच्छे बने दोस्तों। और देखिए मैं देसी घी लगा करके और लड्डुओं को जल्दी जल्दी बना रही हूँ ताकि ये ठंडे ना हो। ठंडे होने के बाद ये कड़े हो जाते हैं और लड्डू नहीं बनते हैं। दोस्तों मेरा वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिएगा। और दोस्तों ताकि मेरे जो न्यू न्यू अपडेट्स हैं वो आप तक पहुंचते रहें। अब मेरे लड्डू कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं पूजा की थाल जो है वो तैयार कर रही हूँ। टाइम काफ़ी हो चुका था फ्रेंड्स। और ये देखिए मैंने एक पीतल की थाल ली है, इसमें मैंने पान के पत्ते, घी, लड्डू, धूप, फूल माला, मलाई और ये कच्चे तिल के लड्डू हैं ये। ताक जो गणेश जी को हैं वो पके हुए, भुने हुए तिल के लड्डू नहीं चढ़ते हैं फ्रेंड्स तो इसकी वजह से उन्हें, उनको कच्चे तिल के लड्डू ही चढ़ते हैं। तो मैंने कच्चे तिल के लड्डू अलग बना लिए थे, मिक्स करके रख दिए थे कि ऊपर मैं उन्हें लड्डू बना के तुरंत चढ़ा दूँगी। और जनेऊ मैंने रखा, मैंने कपूर, लौंग, इलायची, घंटी, जितनी भी पूजा में सामग्रियाँ लगती हैं दोस्तों, मैंने उसे रख लिया है। और दोस्तों हमारे यहाँ पम्पकिन भी चढ़ता है, उन्हें गुड़ में पकाया जाता है खूब अच्छी तरीके से ताकि वो मतलब मीठा मीठा लगे, वो भी चढ़ता है। चार चार की क्वांटिटी में सब चढ़ता है दोस्तों। और ये जो हैं गौरी गणेश, ये जब हम फ़र्स्ट टाइम व्रत रहते हैं तो इन्हें हम बना लेते हैं गौरी गणेश को। और हर साल जब ये गणेश चौथ आती है तो हम इन्हीं का ही पूजा करते हैं और इन्हीं को ही फिर संभाल के रख देते हैं। फिर जब दूसरा साल आता है तो इन्हीं की पूजा करते हैं। दूसरा हम लोग नए नए नहीं बना के पूजा करते हैं क्योंकि इसमें ये ये इसका कुछ होगा दोस्तों, पर हम लोग उन्हीं को ही उन्हीं को ही पूजते हैं क्योंकि कहा जाता है कि पुराने ही पूजे जाते हैं, नए नहीं बनते हैं। नए तब बनाए जाते हैं जब ये खो जाए या हम मायके गए हों या कहीं गए हों और वहाँ पे साथ ना ले गए हों और गणेश चौथ पड़ जाती है, तब इन्हें हम लोग नए बना के पूजते हैं, वरना हम पुराने गौरी गणेश का ही पूजा करते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये चकला बेलन जो होता है उसी पे मैं पूजा करती हूँ, वो काठ का है, लकड़ी का है यानी कि, तो मैं उसके ऊपर ही चार काली जो गाजर होती है वो, और ये जो शकरकंदी होती है वो, तिल के जो लड्डू बनाए थे वो, जो आ, बेसन के लड्डू होते हैं वो, मलाई चार जगह मैंने रख दी। फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने अपनी बेटी से बोला बे, बेटा थोड़ा नीचे दिखाओ टॉर्च, क्योंकि वहाँ पे थोड़ी रोशनी कम थी छत पे, लाइट मैंने लगाई थी फिर भी रोशनी कम थी, तो वो दूर जा कर के दूर से मुझ पर और इधर उधर लाइट टॉर्च कर रही थी, पर वहाँ जहाँ मैं पूजा कर रही थी वहाँ वो नहीं दिखा रही थी। मुझे हँसी भी आ रही थी कि इसे देखो, मैंने बोला कि नीचे दिखाओ तो ये मेरे फेस पे और इधर उधर दिखा रही है। जानते हैं ना बच्चों की शैतानियाँ। दोस्तों इसमें घी का दिया जलता है और चार बातियाँ बनती हैं। मैं एक बाती जला के पूजा करती हूँ, बाद में जब अर्घ देने की बारी आती है तो चारों बाती जला देती हूँ। और सुहागने औरतें जो होती हैं वो बाल सुबह धुलती हैं, बाल में कंघी नहीं करती हैं। जब वो गौरी माता को सिंदूर पहनाती हैं तो तब उसमें से सिंदूर लेके अपनी मांग में लगाती हैं, मांग भरती हैं अपना वो। और इन्हें पान, सुपारी और लौंग इलायची बहुत प्रिय है, दुर्बा प्रिय है, मैं वो सब चढ़ा दे रही हूँ। फूल माला मैंने सब कुछ चढ़ा दिया, उन उन्हें आचमन कर दिया, सिंदूर लगा दिया। दोस्तों मैं गौरी माता को पांच बार सिंदूर पहनाती हूँ और पांच टाइम पहनाती हूँ।
और फिर जब उन्हें पहनाती हूँ तो खुद भी पहन लेती हूँ। और फिर इसकी चार कहानियाँ होती हैं फ्रेंड्स, वही कहानियाँ मैं अपने बच्चों को सुना रही हूँ। और कि गणेश जी का मतलब गणेश जी कितने दयालु हैं, कैसे सबके ऊपर दया करते हैं, कैसे सबके ऊपर अपनी दया दृष्टि दिखाते हैं और इस व्रत पूजा से क्या होता है, यही सारी विधियाँ मैं अपने बच्चों को सुना रही थी। और छत पे दोस्तों काफ़ी ठंड थी, इसकी वजह से मैंने तेज़ी से शॉल लपेटा हुआ है, मुझे बहुत ठंड लग रही थी दोस्तों। और छत पे थी और आग वाग नहीं जलाई थी क्योंकि दो दोस्तों मेरे बच्चा जो है वो बोल रहा था कि मम्मी मैं यहाँ पे लकड़ी ला के जला दूँ। मैंने बोला नहीं बेटा अभी मैं पूजा कर लूँगी, चाँद निकल आएंगे, अर्घ दे लूँगी, फिर नीचे ही चलते हैं, वहीं हीटर लगाऊंगी और वहीं मतलब मैं सेक लूँगी अपने हाथ को। और मैं कहानियाँ सुना रही हूँ, बच्चे मेरे सुन रहे हैं और हाथ में हम फूल जो भी फूल हो फूल अक्षत ले के कहानी सुनते हैं। और फिर जितनी बार हम कहानियाँ सुनाते हैं और सुनते हैं फिर उनको हम अर्पण कर देते हैं कि जैसे कहानियों में उनके दिन पलटाएं गणेश भगवान, चतुर्थ चतुर्थी गणेश भगवान, वैसे सबके दिन पलटाइए, सबके बच्चों को सुखी रखिए, सबके बाल गोपाल को सही सलामत रखिए, क्योंकि ये बेटे का ही व्रत होता है। और फ्रेंड्स मैं इसे इसी प्रकार करती हूँ और मेरी ये विधि है, पूजन विधि मैं इस तरह करती हूँ। बाकी हर जगह अलग-अलग विधि होंगी करने की, लेकिन हमारे यहाँ यह इसी प्रकार से होती है, तो मैं इसी प्रकार से करती हूँ। और मेरी कहानी जो है वो कंप्लीट होती है। फिर मेरा बेटा बोलता है कि मम्मी वो देखो चाँद निकल आए, आप आइए जल्दी देखिए, ये देखिए चाँद का दर्शन कर लीजिए दोस्तों। फिर मैं अर्घ देती हूँ, मेरा बेटा जो है वो अर्घ देता है और मैं फोर टाइम राउंड लगाती हूँ, जो मैं पूरा पूजी की सामग्री चढ़ाई थी वहाँ पे फोर टाइम। मुझे ठंडी काफ़ी लग रही थी दोस्तों, इसलिए मैं झुकी हुई थी क्योंकि काफ़ी ठंडी लग रही थी। फिर मैं आरती कर रही।
गणपतये नमो नमः। सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। मङ्गलमूर्ति मोरया।
गणपतये नमो नमः। सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। मङ्गलमूर्ति मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। मङ्गलमूर्ति मोरया।
गणपतये नमो नमः। सिद्धिविनायक नमो नमः।
मेरी पूजा कैसी लगी दोस्तों आप सभी को प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा कि मेरी पूजा कैसी लगी। Thanks for watching, good night friends.